जी नमस्कार दोस्तों आप लोगों का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल oneexam.in पर मैं वरेसिंग रहा थोड़ आज की क्लास हमारी आपके सामने सीर्शरक आपको दिख रहा होगा क्या है जो टाइटल होता है हमारी क्लास का वो है आज की क्लास mcq 30 mcq कराऊंगा यहां पर मैं 30 mcq कराते हुए चलूँगा आपको बिजनेस और्गेनेजेशन और फॉर्मस ऑफ विर्गनेजेशन के कोश्चन साथ है तो इनके ओपन के बेसिस पर मैं आपको 30 mcq कराते हुए यहां से चलूँगा ठीक है most important और इसी तरह की सा और mcq भी चलाएंगे तो खराएंगे अपने mcq चलाएंगे पूरे जित्रे भी टॉपिक से आपके 30-80 questions की एक सीरीज रहेगी उसके अंतर 30 mcq कराते चलूँगा हर टॉपिक वाइस चाहिए बिजनेस ऑर्गेनेजेशन हो गया एंट्रेश्मिनेवर्शिप हो गया आगे जो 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 इसको अपने अच्छी तरह से करना है हमारे नोट्स हिंदी मीडियम इंग्लिच मीडियम दोनों यह बाता है। मेरी क्लास में आपको ऐसे को इसे कोई लिकत नहीं आएगी यह मैं आपको करता हूँ फिर भी डेमो क्लासिस हमारे कोर्स के अंदर दे रखें आप हर किसी अलग अलग बैचिस के डेमो क्लासिस दे चलो स्टार्ट करें चीके सर आपने दो मिनित ऐसे कर दिए अब स्टार्ट करते हैं चलो एंश क्यू बिजनस और्गेनाज़ेशन का चलो पहला कोशन आपका दे लाइफ ओफ हिंदी इंग्लिस तोनों दे रहे हैं यहाप यह इंग्लिस में है यह हिंदी में ठीक है थोड़े निचे देख लेना थोड़ी बहुत मिस्टेक हो दोनों को साथ में पढ़ने के लिए दोनों को साथ में रखा मैंने ठीक है पीडिएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी आप निश्चींत रही है चलो तो पहले कोशन आपके सामने दे लाइफ ऑफ दे सोल प्रोप खुद को confidence आपका coming out ठीक है हलके हलके सवाल कोई दीकत वाली बात निए चलो the life of sole proprietorship की life कैसी होती है मैंने आपको बताया था sole proprietorship की life कैसी होती है मैंने का था सुबह थेला लेके जाता है आग दुकान खोली कल थेला लेके नहीं गया दुकान नहीं खोलनी तो नहीं खोलनी तो वो के stable नहीं है लाइफ क्या होती है वह होती है अनिस्टेबल होती ही क्या होती है फिक है जो अपने सब्सक्राइब के जाएंगे हिंदी मीडियम में नीचे कुछी निये तो मैं इसके साथ साथ ऐसे तीक करते हो चलूंगा तो आप थोड़ा साथ करो नहीं भी किट्सक्राइब यहां से भी मैंक्जिमाम लिमिट इन केस ऑफ कहने का मतलब जब कॉर्पेट सोसाइटी अपन कर रहे थे वहाँ पर मैं साइध उस नोट में आपको बता है नहीं बता है अभी यहां पर जो जो चीज कहीं पर चुक गई होगी न वह यहां पर करवर करते हो चल रहा हूं ठीक है तो आप य किया या किसी तरह का मैं क्लास में बोलता हूं उसको मैं स्थी शीरीज के तहट कवर करने की कोशिश करना जैसे कि यह कोशन होगा के मैक्जीमम लिमिट मुझे दिखा के पहले किसी एक्जाम में पूछा हुआ था तो मैं इसको डाल दिया ता मैक्जीमम लिमिट केस ऑफ तो मिनिममम् मेंबर 59 थि में नहीं मेंपधिagne कशीति हो उनय था I 9 लोग के हाप होने ही चाहिए ठीक है, ठीक है सर, यहां तक बात समझ में आगी, इसको मैं थोड़ा रफ कर लेता हूँ, ठीक है, यह आपको बताने के लिए, तो यह देखो, इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप तो पता चल गए आपको आंसर, बिल्कुल सर, हमें आंसर आप पता चल गए, आपने खुद न समाज, ठीक है, चलो, next, what is the limit of members in case of private limited, private limited के members की मैं आपको करवा चुका हूँ, क्या limit है, minimum कितनी है, और maximum कितनी है, दोनों ही करवा चुका हूँ, minimum 2 चाहिए, maximum 200 चाहिए, maximum कितनी है, 200, पहले यह 50 ती, इसको बढ़के 200 कर दीगे, आपको याद कितनी रखने है, 200 याद रख समाज, मैं आपको बताया था, जब कंपनी का कैपिटल, जिपनी का कैपिटल, या उसको कैपिटल को, छोट चोटे चोटे पार्ट के अंदर, numbers of parts के अंदर, जब पार्ट की बात करेने, इसको क्या बोलता है, हम अमारे लेंगिज में, शेर बोलते हैं, यानि चोटे चोटे पूचिन के अंदर western capital of company company Exc interestingly growth margin कि अध Hz चहला उन्हीं की पुनजी को कई बागों में विभा जित किया जाता ह। उसले प्रतेक को right में एक हुआ मेध की किया हुआ हुआ मैंने तो कहीं पैसे यह लैंग्वेज की प्राब्लम माँए पहले इडिस्कलेमर देते हुए जलगी हिंदिवीडियों वालो कहीं पर आपको दिख čता रहा है तो को दिήर न fborn यहां पर मैं मैं दे रखा है जैसे हिंदी में इसको शएर को शेर बोलें बचा रहा है किसी चीज से या मेरी या मेरे वन एक्जाम की कम यह निकालने आ रहा है मेरा मानना है आप कंसेप्चुलिटी देखिए अगर आपने हमसे बिजनेस और मुझसे पर्टिकुलर आपने पड़ा है और फिर इंट को करूंगा तो आपको कहीं पर भी तक्रीब नहीं बैस्ट कोशन जो कोशन पूचे गए वैसे कि मैं पूचे लाके आप को करभाने कोशिश कर रहा हूं ठीक है लाइक और कमेंट और शेर जरू कीजएगा अपने दोस्तों को कीजएगा और नीचे लाइक और कमेंट आपके बहुत कमार है अगर वो आएगे तो मैं आगे सा अगे और जल्दी जल्दी वीडियो बना निकोसिस करूँगा दा प्रोविजन ओफ रेजिनेंशल अकोमडिशन तो दे मेंबर्स एट इस अब्जेक्टि ओफ मैंने आपको कॉपेटिस सोसाइटी पढ़ाया था उसमें मैंने आपको बताया था कॉपेटिस अलग अलग अल यही ता जिसे यही आवास मनडल हों स्बहते के लिए इनका एधम कैसे हैं कि अपने जो मेंबर से इनके जो मेंबर से उन मेंबर्स को ऑफौटेबल हाउजिंग फेसेलिटी मिल जाए फोडेबल हाउजिंग फेसे अरनी के ख़र। बलेन उनकी रकम में मिल जाए उच आयवर्गी हो निम आयवर्गी हो डिपैंड करता है अलग लग लगता है छोटे फ्लैट कम पैसों में करेंगे को बड़े पैसों में खर्च कर सकते तो जैसे 50 लाग ऐसे मार्केट में जाए कि एक क्रोड का पड़ेगा लेकिन इनके मेंब प्सवाल अपना क्या है एस एपने के मेंब्र स्थ 20 ऊजर्ड रहने के लिए आवाश यह तो चोड़े में आवाशते हैं डाते के स्कता है तो शिदी सी बात है नाम Housing किसमें हो रहा है Housing cooperative तो इसका answer हो जाएगा Housing cooperative ठीक है यह आपका यह Housing cooperative ऑके यह फासे मंडल भी कह सकते है इसको जो अलग अलग नाम होता है जैसे ठीक है next the structure in which there is a separation of ownership and management as per law is called ऐसा structure जिसमें मालिकाना हरक और management दोनों यानि ये ownership और management ये दोनों अलग-अलग हो जिसको bifurification district कर सकते हैं, अलग-अलग कर सकते हैं, separate कर सकते हैं, ऐसा law के त्याट किसमें हैं, आपको याद है जब मैंने company की definition बताया था, company की characteristic बताया था, मैंने आपको एक चीज बताया थी वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर होता है सर, separate legal entity, एक concept बताया था मैंने आपको, separate legal entity concept बताया था, उसका मतलब यह होता है कि company अलग है, उसका management अलग है, company का अस्तित्व अलग है, उसका management का अस्तित्व अलग है, यानि company के सारे rights है, एक सी वो वोट वोट नहीं दे सकती, सा है क्या partnership में है नहीं पार्टनेशिप सारे लाइबल होगे unlimited liability होती है तो अकेला ही है कभी भी उसको धर्गे ले जा सकते हैं सारे business organization में नहीं जब दो मेनी है तो सारे में कैसे होगा तो बचा क्या company तो याद लागू होता जहां पर नॉट का परियोग हो जाए तो आप गड़ बुट जाएगी आपने धर्ती यह देते शर ने बोला था कुछ नहीं देखना आनन फानन आंसर कर देना आप पर रूल जाओगे ऐसा नहीं करने आप उनको अपनको पूरा सवाल भी बता है लेकिन एक बार क्लिक हो जाना चाहिए कि बस यह कंपनी की बात हो रही है अब मैं अपने आपको कंफर्म कर लेता हूं नौट है यह से क्या है ठीक है तो इसका अशर हो जाएगा शिक्स है ठीक है ओके सर्फ सेवन्थ वीच फॉलविविग इस क्यरेक्टिस्टिक औफ को पेटिव को पेट लिए लाइबल नहीं होगा यानि इंकम टेक्स के ओपर नहीं लगेगा पहला तो सही है वन वोट पर शेर ऐसा नहीं है वन वोट वन मेंबर है क्या है यह आपको कंफ्यूज करने के लिए लिए लिखा गया है वन वोट वन मेंबर अगर यह होता तो बात सही होती लेकि वन यह मतलब ना यह गलत है ठीक है ना वह सही है ठीक है मैंने मेरे पास ऐसी फैसलीटी है तो मैंने उसी से काम किया आपके लिए ठीक है यह इसका पहला ठीक है दूसरा next question a dast partner is an owner who has unlimited liability and is active in the managing firm ऐसा partner मैंने अलग-अलग प्रकार के प्लत के पुछ रहा है जो partner ए即क होता है वो fully active partner होता है दूरी क्या होता है एक्तिव रहता है घंराल पार्टर में क्या होता है वह ऐक तो היதे वू एक पर्णर मेरे लिमिश्च अलेमें यह सो ही है सारे पार्ट एक्टिव भी रहता है, चीक है, चीक है सर, सामानिय सब आगी, चीक है, next, the form of business organization that has the largest sale volume in the, is the, ऐसे business organization है, वो कौन सा, ऐसे सवाल कई भार कई उठा के देख लेना, पूराने paper वहाँ पर पूचे गए है, और मैं आपको बताता हूँ, वापस आपको इनको समधना है, ऐसा कौ तो वो होता है आपका corporation, किसका होता है, corporation, corporation है नहीं, corporate, corporate मतलब company, ठीक है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या होता है, आपको बता है, सबसे ज़्यादा sale volume करने के लिए, आदमी जब भी, आदमी की तरकी होती है, तो दिरी देर पहले तो, खुद full profit होता है, फिर उसको पैसे में registration compulsory है, क्या sole proprietor के लिए registration compulsory है, बिल्कुल नहीं है, क्या partnership के लिए registration कराना ज़रूरी है, बिल्कुल नहीं है, क्या partnership के लिए registration कराना compulsory नहीं है, करवा सकता है, कोई ज़रूरी जब जबस्ती नहीं करवा सकता है, none of this उपर लिग दिया गया है, उसको ऐसे करना था, लेक या इससे पहले। पहले कोंएसा था? 1956 उसमें registration होगा, registration करवाना जरूरी है, उस registration को क्या कहा जाता है? उसको incorporation of company कहा जाता है, याद रखना है सवाल ऐसा अभी MCQ आ सकता है कि company के registration को क्या कहा जाता है तो वो कहा जाता है incorporation of company ठीक है ओके ठीक है तो इसका answer आगया company याद रखना है company partnership में mandatory नहीं करवा सकता है option है partnership act 1932 के अंदर जाके करवा सकता है अब partner whose association with the firms is unknown to the general public ऐसा partner जिसको normal बाहर market में लोगों को पता ही नहीं कि इसका partner है एकदम चुप चाप silently एकदम secretly तो partner कौंचा हो गया sir आपने खुद नहीं बोल दिया देगो active partner तो पता ही होगा sleeping partner मार्केट में लोगों तो पता ही होता है partner है लेकिन sleeping है काम कुछ नहीं करता nominal partner तो वह हो गया जिसका पैसा पैसा लगावा कोई दिखत नहीं secret partner ऐसा हो गया जो क्या हो market में किसी को भीया नहीं जनरल पब्लिक को पता नहीं होता और वो partner होता है कुप्त साती नाम चे बता चल रहा है next profit do not have to be shared this statement referred to ऐसा business organization ऐसा संगटन जहां पे profit को बाटा नहीं जाता profit को share किया नहीं जाता एक एक को देखते है partnership में share किया जाता है बिल्कुल किया जाता है sir joint hindu family business यानी heof business hindu undivided family business के अंदर बाटा जाता है एक sole proprietary ऐसा है वो बाटे तो बाटे किसको वो खुद ही क्या है सब चीजों का एक ही माली के वो बाटे तो बाटे किसको तो एकल स्वामित्य वाला business होता है जहां पे profit नहीं बाटा जाता था answer is एकल स्वामित तक करता हिंद जॉइंट हिंदू family business है देखना समन्दा है हिंदू undivided family होता है हिंदू undivided family यानी वो सारी family जैसे इसका वीडियो भी मेरे अवलेबल है YouTube चैनल पर आप जाके देख सकते हो forms of organization के और भी वीडियो मेरे पार अवलेबल है हिंदू undivided family का मतलब गुआ ऐसी family जिसका family business हो जिसका क्या हो family business हो ठीक है परिवारिक व्यवशाई हो परिवारिक व्यवशाई का मतलब गुआ वो क्या करते हो business ही उनका जैसे कि खाती है कोई तो खाती वो उनके बाप दाद जैसे का आप की दुकान में आपको दिखे का नाम बवरलाल जी लगबग दादा हो थे उनके बेटे उनके पड़ब होते हैं सारे उसी business के अंदर जूड़के यानि एक family business हो गया तो उसको है वो registration कर लाते हैं अपने आपको किसमें Hindu undivided family के अंदर ठीक है तो इसके family का जो मेन मानेंगे जो इस पूरे चीज में हर जगा sign करेगा हर चीज के लिए libel होगा हर चीज के लिए उसकी liability होगी वो कौन होता है उसको का जाता है करता क्या का जाता है करता का जाता है करता मतलब करता दता सारी चीजों का करता कौन क्या आप हो तो बरिवार में सबसे बड़ जाहात में छड़े लेगे खुद की चलाते हैं, that means he will be the कर्ता, वो कर्ता होंगे, तो उसकी क्या होता है, कर्ता of the family, यानि सबसे बड़ा, जो कर्ता, जो मेन आदमी है, of joint life Hindu family business has, उसकी liability क्या होगी, उसकी liability भी हमेशा क्या होगी, unlimited रहीगे, उसकी liability भी हमें से क्या रहेगी, unlimited रहीगे, तो यह देखना, असिमित दाइत्वर हैगा, उसका भी, क्या रहेगा, असिमित दाइत्वर, ठीक है, next, the main disadvantage of the general partnership, partnership मैंने बता था, अलग अलग तरह की partnership होती है, इसमें बोल रहा है, यह अलग अलग types of partnership में से एक partnership ती general partnership, और उस partnership का सबसे बड़ा disadvantage क्या है, सबसे बड़ा disadvantage उस partnership का है कि the unlimited liability of the partner, unlimited liability of the partner, यानि जितने भी भागीदार है,जितने भी पार्टनर है, उनकी liability क्या रहेगी, unlimited, मैंने आपको बताए ता, आप एडवांटेज डिसडवांटेज बताया था तो पार्टनेर्शिप का जो डिसडवांटेज है वो जनरल पार्टनेशिप में लगता है कि सब की लाइबिलीटी क्या होती है असमित होती है अनलिमीटेड होती है और उनको घर से भी लाकर पे करना पड़ेगा तो पे करना सब्सक्राइब कर दोगा है एक आदमी घर से थेला लेकिन ना तो किसी को profit बाटना है ना किसी से पूछना, ना किसी से पूचना चावी कुद गया, खुद उनता कि आज नहीं करना तो नहीं किया, घर आ गया, ऐसा business कौन से हो सकता है तो वो है sir, स्वामीट वाला एक स्वामी वाला बिजनस फोपार शêuब है चीक है सिंपल से कुशिन कई बार पुचा हुआ और hardest business ownership के लिए कौन होगा तो वह कॉर्परेशन होगा या company क्या दो यह होजाएगा ठीक है पॉर्पेट्व के निया आया थो की सब्सक्रीब करता है वो किसमें करता है अग्रिक्लचर के अंदर पर आपने होगा के सब्सक्राइब करता है फिर आपका किसान के लिए credit cards के लिए एक किसान corporate societies होती है तो यह सारी society जो farmers के लिए काम करती है तो सबस्य ज्यादा important role किसमें निवाता आई है agriculture के अंदर क्रिशी के अंदर, ठीक है, next, the head of the joint Hindu family business कौन होता है, हुआफ का head कौन होता है, अब भी just बता है मैंने हुआफ का head कौ और वो करता होता है, ऐसे तरह के सवाल कई बार आ सकते हैं त्यान रखना, वो कान होता है, करता होता है, just अभी जो मैंने आपको समझे है, next, registration of partnership, यह भी मैं समझा चुका हूँ आज की class में, registration of partnership, partnership का registration कराना, क्या compulsory है, नहीं sir, क्या not compulsory है, देखेंगे भी आगे है, not compulsory, ठीक है, registration कराना compulsory, नहीं है, यह इसको compulsory लिख दो, यार, ठीक है, समझे, तो इसको याद रखना, याद रखना, यह छोड़ी बात है पूची जाएगी, तो अनिवारी नहीं है, next, dash company needs to have only two director, कौन से अशी कमपनी इसे में सिब दो director, यानी, needs to have only two director, यानी, नीट प्राइट कमपनी होती है, एक public company होती है, public company में साथ चाहिए, यहाँ पर दो चाहिए, याद रखना, जहाँ पर दो, कहां पर चाहिए, तो उसको answer हो जाएगा, private company, कौन हो जाएगा, private company, नीजी, इसको company कहतो, ठीक है, नीजी company, ठीक है, समझे, मैंने बता था, यह कि आपक कि यहां पर हो गया था चलो नेक्स्ट यहां पर यह साथ यह मेंबर्स थे ठीके ना यह मुझे यहां पर थोड़ा कन्फीजन हो गया डारेक्टर की बात करेंगे ना इसको मैं थोड़ा साप कर लेता हूं यहां मेंबर्स की बात करेंगे तब तो याद रखना है प्राइविट कंपनी और यह पबली कंपनी है ठीक है मेंबर्स की बात करेंगे यहाँ पैसे लिए तो मेंबर्स की बात करेंगे तो मेंबर्स में यहाँ पर कितने होने चीए दो मिनिमम होना चीए यहाँ कितने होना है साथ यह मिनिमम की बात है ठीक है मिनिमम और मैक्जिमम की बात करेंगे तो कितने होने चीए यहाँ पर 200 याद रखना, चलो, next, the company does not invite public to subscribe to its share, ठीके, चल रहा है, class, हाँ, company does not invite the public to subscribe its share capital, कौन से अची company है, जो public को invitation नहीं करेंगे, कि हमारे share को subscribe करें, तो याँ, public company का मतलब यह है, कि public का invitation होगा, public से share लिया जाएगा, public से मतलब पैसा लिया जाएगा, public से पैसा, invitation दे सकते है public को, कि आप हमारी company के अंदर पैसा लगाए, लेकिन private company ऐसा नहीं कर सकती, private company अपने ही जो director और जो उसके member, shareholder, उनीचे लेगी, तो याद रखना, इसका answer भी क्या होगा, private company, private company, private company does not invite public to subscribe its share capital, ठीके, याद रखना, इसको, next, the maximum number of partners allowed in the banking business, याद रखना, जो questions, जो मैंने notes में नही in banking business, partners, banking business, maximum partners कितने हो सकते हैं, वैसे, वैसे 50 हो सकते, मैं आपको बता है था, महाँ पे companies act का भी बता है था, 50 हो सकते, लेकिन banking business के अंदर कितने होंगे, banking business के अंदर कितने होंगे, 10, कितने हो जाएंगे, 10, the answer is 10, ठीके, 10, 10 से जाधा नहीं होगा, तो question, confuse का ने के लिए प है, याद रखना है, हिंदू, यहाँ पर मैं एक चीज बताने वाला था, हिंदू succession act, मैंने डाल दिया, ताकि बाइचायन से सवाल आजा आपके दिवाये, तो हिंदू succession act, कौन से act कब पारित हुए थे, उनकी dates क्या है, याद रखना है, जो act आपके syllabus के अंदर है, उनको त याद रखना है, इंडियन कॉंटेक्ट एक्ट है, ठीक है, अटारो सो, बहुत्तर वड़ा, वो याद रखना है, फिर आपके सामने है, जैसे कि companies act है, 2013, ऐसे सब यह सिब याद रखना है, यह पीछे वाल एसान है ना, यह याद रखना है आप और कुछ निए, आपके इस बोट एन एजेंट एन प्रिंसिपल, इस पे तो मैं करीबन अपनी क्लास का दस्मिन, पूरा पूरा इन्वेस्ट कर चुका हूँ, कि एक आदमी, every partner, हर partner, एक दुसरे का एजेंट भी होता है, एक दुसरे का प्रिंसिपल भी होता है, identify the characteristic of the partnership is referred easier, तो वो उसको क्या का ज जाता है, इसको mutual agency, पारसपरिक मत दे, ठीक है, तो यह इसका answer है, और यह सवाल आ रखा है, आपके exam के अंदर आ रखा है, अभी भी लिखा के लिए लो, पूरानी खोल के देख ले ना, mutual agency का सवाल आ रखा है, तो ध्यान हना, तो यह चीज़े मैं बता चुका हूँ, कि principle, एक partner, एक दूसरे के बीच में, जो relation होता है, उनको mutual agency relation का जाता है, क्यों, क्योंकि वो उसका agent भी होता है, उसके विहाब पर काम भी करता है, और वो कोई काम करता है, तो दोनों equally liable होता है, एक दूसरे partner कोई भी काम करेगा, वो liable होगा, समझा मेरी बात, यानि यह Mr. X है, यह Y है और यह Z है, अब X ने कोई काम किया है, तो यह दोनों भी liable होंगे, और Z ने कोई काम किया, तो X और Y भी liable होंगे, यानि X एक बार तो agent का रूप भी काम करता है, as a agent भी काम करता है, और as a principle भी काम करता है, मेरी class के अंदर में पूरी बात अच्छी तरीक से समझा रखी है, ठीक है, इसका answer होगा है, next, 24 question, a prospectus is issued, prospectus हता क्या, prospectus कुछ नहीं है, जब company public, जब आप और हम लोगों के पास share के लिए, गुहार लगाती है, कि आपको पैसा चाहिए, हम company को पैसा चाहिए, company share issue करती है, और हमें जो पैसा डाने के लिए, जब company नया share issue करती है, न क्या करती है, invitation to public, public को invitation देती है, अपने देते हैं, कंकु पत्री, कार्ड, ब्याओं में, साधी में, तो वह invitation company देती है, कि शेर बटर है, हमारे आप पैसे लो, और शेर ले लो, तो वही वाली चीज, अक्से कुमान ने उस picture में दिया थे, खिलाडी में, कि कंकु पत्री बा इसको बोला जाता है, प्रोस्पेक्टेस, कंपनी की पासा में इसको बोला जाता है, प्रोस्पेक्टेस, ठीक है, अब हिंदी में देख ले ना, वीवरनिका बोला जाता है, इसको ठीक है, वीवरनिका बोला जाता है, प्रोस्पेक्टेस याद रखना, ठीक है, इंधी चलता है आप बाहर के लोगों को बुलाई नहीं सकते तो कॉंगु पत्री नहीं सकती पॉब्लिक अंपनी तो बिल्कुल कर सकती है पॉब्लिक एंटरप्राइजेज कर सकती है क्या पॉब्लिक एंटरपाइजेज करके कोई कंसेप्ट ही नहीं है पॉब्लिक अंपनी से लेकि वो दीजिए तो उससे आपसे आंसर हो जाता है अगर आप सी देखर आगे तो आपका अंसर हो जाएगा गलत सर गलत क्यों हम तो सही है लेकिन जनता से निवेश चाहने वाली एक सारवजनी कंपनी वो इशू करती है क्या प्रोस्पेक्टेस ठीक है अब पब्लीक अपनी तो हो सकते लेकिन जनता से निवेश चाही नहीं तो बात कता मुझे है चलो इसका अभी जवाब मैं पहले ही दे चुका हूँ आपको बताता है छह तरह की की कोपेटी सोसाइटी अपने नोट्स में पूरा एक एक को अपने डिस्क्राइब कर रखा है ठीक है क्या माइनर एक पार्टनर्शिप में पार्टनर हो सकता है इसके पर भी अपने 10-15 में क्लास के अंदर पर डिस्केशन कर चुके है कि माइनर एक पार्टनर्शिप का पार्टनर वैसे तो कॉंट्रेक्ट के साब से तो इनकैपेबल है यह क्या है इनकैपेबल है वो पार्ट वो सिर्ट किसमें हो जाएगा प्रफिट के अंदर ही पार्टनर होगा यानि लॉस अगर हुआ तो वह श्लीन का बॉकतान नहीं करएगा प्राफिट हुआ तो वित डे जायेगा नहीं तो नहीं करेगा यह से प्रफिट्स नुजिख सरकार के किसी से। of Parliament or State Legislature is called जब Special Act of Parliament से कोई कंपनी बनती है State Legislature, राज्य सरकार के किसी legislator से कोई कंपनी बनती है तो उससे क्या का जाता, कंपनी पढ़ाया था, मैंने टाइपस ऑफ कंपनी पढ़ाया था तो इनको भलता है Act of वैदानिक कंपनी या स्टेचोरी कंपनी आंसर इस बी नेक्स अ कंपनी इन विच फिफ्टीवन परसेंट और मोर और पेड़ पेड़ केपिटल इस हेल्ड बाई झालारी या सेंट्रल्ण सेयर या इन दोनों मिलके पैसा डालके सिठ्व सिथ्व तरीकों पर सरकारी कंपनी कहा जाएगा गवर्मेंट कंपनी कहा जाएगा याद रखना है यह भी उस टाइप सब्सक्राइब में बता चुका हूँ ठीक है इसी सवाल है लेकिन इतने ऐसी सवाल आने बाले हैं इंडस्ट्री एंगेज इन डिस्कोवरी और एक्स्ट्रेक्शन इनगे खोज करना इनको बाहर निकालन एक्स्ट्रेक्शन करना एसिंडस्ट्री को कैका जाता है तो मैंने इंडस्ट्री के अंदर अरफ को स्क अकर पता चल रहा है एक और दियान रखना बात जब इंग्लिश वीडियो में आपको कर रहा है और जैसे एक्स्ट्रेक्टिव आ गया आपके सामने अब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि इसका करे क्या तो आप हिंदी का ओप्षिन भी हाथ आप हिंदी में करके देख लिए मैं जैसे खनन उद्योग निमाग में करता है खनन नहीं होता है तो इसका आंसर यह हो गया लेकिं इंग्लिश में जब याद नहीं आया था तो आपको यहां पसे आए ऐसा है हिंदी मेडियो में अगर कहीं पर बारी सब्दा जाब कर दो आप लोग अब इसका क्या होगा जैसे आपके दिमाग में गया एक्स्टेक्शन थोड़ा सा दिमाग में आ सकता है नेचरल रिसोर्स जान इनकी खोज के लिए ठीक है बाहर निकालने के लिए लास्ट कौशन अफ प्रकार को अशलिटी करती ट्रीट के खुद मुख्ये ट्रीड नहीं लेकिन इसको फैसिलिटीज देती है जैसे की जैसे की वेर हाउजिंग देना सर प्रांसपोर्टेशन देना ये सारि क्या है ये सब फैसिलिटीज है इसको चलिक हुआ वैसे तुम्हें इसको सब मिटा के दूंगा आपको सके वेर हाउजिंग नोट्स दूंगा ट्रांस्पोटिशन ठीक है अद्वर्टाइजिंग यह सब क्या है मार्केटिंग यह सब क्या है ट्रेड की सायोगी से ठीक है सायोगी यानि इसको और अच्छी तरह की से फैसिलिट और यहाँ पर आपको याद है जाएगा तो आज की क्लास के 30 कॉश्चन कंप्लीट कर लिए 34 मिनिट हो गए 35 लास्ट मिनिट हो जाएगे तो आपके लिए वह बहुत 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 दन्यवाद आपका प्यार सदेव बना रहे है और ऐसा ही आप लाइक आप लाइक और लाइक सब्सक्राइब करते रहे है चैनल को वन एक्जाम टॉटेंग को धन्यवाद